आज मैं आपको एक निव डिजाइन कुशन बनाने बिताऊंगी तो पहले हमने 32 by 32 का एक चार्ट लिया है चार्ट पेपर और उस पे हमने इस तरह से बॉक्स बनाया है तो एक बॉक्स मेरा वन हाफ बाइ वन हाफ का होगा और इस तरह से हम एक बॉक्स को स्किप करके कट करेंगे और इसके पीछे हमने इस तरह से कार्बन को चिपका दिया है इसको स्टिच करने के लिए हमने जो फ्रिल लिया है वह सिक्स पॉल्ड होगा और इसके स्टिचिंग के भी दो प्रोसेस है जिनमें से एक मैं आपको बता रही हूं तो पहले हमने जो वो कार्बन चिकाया था उसको हमें जिस कपड़े का कुशिन बनाना है उसको रखके हम इसको ट्रेस कर लेंगे और ट्रेस करने के बाद हम इस तरह से जो हमारा बॉक्स होगा जो कटिंग बॉक्स होगा हमारा उस पर हम इस तरह से स्टिच करेंगे कपड़े के फ्रंट पे इस तरह से हम फाइब टॉट टॉट लगा देंगे और फिर बैक साइड से स्टिच करेंगे अब स्टिचिंग का एक प्रोसेस मैं आपको बता रही हूं नेक्स प्रोसेस भी बताऊंगी झाला उन्म एक प्रोसेसे स्टिच करेंगे झाल झाल यह एक प्रोसेस हो गया अब आते हैं सेकंड प्रोसेस पर झाल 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 तो यह हमारे दोनों प्रोसेस से हमारा डिजाइन रड़ी हो चुका है और आपको जो भी प्रोसेस एजी लगे आप उससे अपना कुशन रड़ी कर लें अब हमने अपने कुशन के बैक पार्ट को रड़ी करने के लिए एटीन इंच पे कट करना है अब हम इसके बीच से कट कर लेंगे और इसके बीच में हम चेन पिट करेंगे तो इस तरह से यह हमारा क्लोज हो जाएगा अब हम इसके बीच से करेंगे आगी पोनी बैठा गाएगा क्यों हो और इसके बास्ट में आगी नहीं बनटा भी अजय को बना मेंको इहां जोने सेश्टार ठीक हुआ जोने हैं नाय को चोड़ा जोने अनुर अनुरी तो यह वाका शूराह गे को अबसे क आ है अची नचने लिए को जब करोंगे ज़से हो। अब हमने जो अपने कुशन का फ्रंट वारा पार्ट रेडी किया था उसके बैक साइड में पेपर रखके सिल देना है और फिर हमारा जो ये बैक पार्ट है मेरी कुशन का उसको और मेरा ये फ्रंट पार्ट दोनों को जॉइंट कर देना है तो हमारा ये कुशन कावर रेडी है आपको कैसा लगा मेरा ये वीजियो कमेंट में जरूर बताएं थैंक यू